नमस्कार दोस्तों, I am sure आपने कल न्यूज सुना होगा कि 2008 में Mumbai Terror Attack हुआ था, उसका जो MASTERMIND है Zaki ur Rehman Lakhvi, उसको Pakistan के द्वारा टेरर फाइनेंसिंग के चार्जेस पर गिरफ्तार कर लिया गया है। तो यहां पर आप न्यूज भी देख सकते हो, Mumbai attack mastermind Zaki ur Rehman Lakhvi arrested in Pakistan on terror financing charges. लेकिन यहां पर मैं आपको बता दूं कि यहां पर FATF that is financial action task force की मीटिंग होने वाली है फरवरी के महीने में, इसको लेकर भी यहां पर इसको लिंक किया जा रहा है। तो हम जानेंगे दोस्तों यहां पर ये जो लखवी है इसका बैकग्राउंड अभी तक क्या रहा है 2008 के बाद से। इसके अलावा यहां पर जो मेन मकसद है Pakistan के द्वारा इसको अरेस्ट करने का, वो इंटेंट क्या है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ LIVE के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। आपको पता होना चाहिए जो Zaki ur Rehman Lakhvi है वो आपका एक तो MASTERMIND है mumbai attack के पीछे। देखिए MASTERMIND जब हम कहते हैं तो इसमें कई लोग शामिल थे, जैसे कि आपने हाफिज सईद के बारे में सुना होगा, मसूद अजहर के बारे में सुना होगा। वैसे ही जो Zaki ur Rehman Lakhvi है वो भी इस तरह का MASTERMIND है जिसने पूरी जो प्लानिंग और प्लॉटिंग है उसके अंदर ये शामिल रहा है। और ये आपका लश्कर तैयबा का भी मेंबर है जो संभालता है, कमांडर है बेसिकली। तो इसको सैटरडे को Pakistan के द्वारा अरेस्ट कर लिया गया। रीजन क्या बताया गया, क्यों अरेस्ट किया गया, यहां पर बताया जा रहा है कि टेररिज्म फाइनेंसिंग को लेकर, मतलब कि टेररिस्ट को बढ़ाने के लिए, टेररिज्म को बढ़ाने के लिए फाइनेंस करने के आरोप पर, जुर्म पर इसको यहां पर गिरफ्तार किया गया है। और यह किया गया है बेसिकली लाहौर के अंदर जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, जी हां Pakistan के अंदर भी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, उसका पुलिस स्टेशन है लाहौर में, उन्हीं के द्वारा यहां पर गिरफ्तार किया गया है। और यह बोला गया है कि वो एक डिस्पेंसरी चलाता था और डिस्पेंसरी से जो भी रेवेन्यू कलेक्ट होता था उसको टेररिज्म में यहां पर फंड किया जाता था और पर्सनल यूज के लिए भी वो रखता था। तो ये रीजन की वजह से किया गया है। आगे इस पे क्या होगा, आगे यहां पर दोस्तों क्योंकि वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो बैंड टेररिस्ट हैं, यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट जिसको कहते हैं, उसमें इसका नाम है, तो यहां पर स्पेशल क्लियरेंस लेनी पड़ेगी अगर उसको कोई भी फंड निकालना है अपने अकाउंट से। इसके अलावा यहां पर ये जो पूरा केस है दोस्तों वो एंटी टेररिज्म कोर्ट लाहौर के अंदर ये पूरा चलेगा। ये तो पूरा आपका आगे आने वाली चीजें बताएंगी कि क्या होता है। लेकिन यहां पर जो Zaki ur Rehman Lakhvi का रोल क्या रहा है mumbai attack में, ये मैं आपको पहले बता देता हूं। तो जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि 26/11 को Mumbai Terror Attack हुआ था 2008 में, जिसमें बताया जाता है कि 10 हेवीली आर्म्ड लश्कर जो ताइबा के टेररिस्ट हैं वो एंटर कर गए थे और यहां पर करीब एक लोगों की 166 पीपल की मृत्यु हुई, 300 से भी ज्यादा लोग घायल हुए थे। और इसी के आरोप में यहां पर 2008 में क्या होता है कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के थ्रू 2008 में इसको ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है और पाकिस्तान के अंदर इसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो 2008 से ये क्या होता है, गिरफ्तार हो जाता है 2008-9 के बाद से। लेकिन 2014 में क्या होता है कि उसको बेल मिल जाती है। एंटी टेररिज्म जो कोर्ट है पाकिस्तान के अंदर, वहां पर उसको वो बेल दे देती है। लेकिन यहां पर भारत के द्वारा काफी ज्यादा बोला जाता है कि इस तरह का बेल कैसे आप दे सकते हो। इसको लेकर यहां पर फिर जो पाकिस्तान की सरकार है उसको फिर से प्रिजन के अंदर रख देती है, जेल के अंदर रख देती है, under the maintenance of public order. इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत यहां पर इसको वापस जेल में रख दिया जाता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि 2014 के बाद वापस से 2015 में जो इस्लामाबाद की हाई कोर्ट है वो यहां पर उसके आरोप को खारिज कर देती है और वापस से उसको रिलीज कर दिया जाता है। मतलब कि फाइनली 2015 में जो जाकिर रहमान लखवी जेल में बंद था, 2015 में जाकर उसको रिलीज कर दिया जाता है बेल के तौर पर। अब जब उसको बेल मिलती है दोस्तों इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, उसके बाद यहां पर प्रोटेस्ट किया जाता है यूएस और भारत दोनों के द्वारा, क्योंकि आपको समझना है जब उसको बेल दी जाती है तो उसने यहां पर 2 मिलियन का, मतलब कि 20 लाख रुपए का बेल अमाउंट साइन किया था, मतलब कि बेल अमाउंट दिया था। तो यूएस और भारत के द्वारा बोला गया कि आपने ये बेल अमाउंट ले लिया, लेकिन क्या आपने कोशिश की जानने की ये इसका सोर्स क्या है, उसके पास 20 लाख रुपए आए कैसे। लेकिन यहां पर जो पाकिस्तान की सरकार है उसका यह कहना था कि हमारे पास इसके ऊपर कोई एविडेंस नहीं है, भारत हमें एविडेंस नहीं दे रहा है, चाहे, चाहे भारत कितना भी एविडेंस दे दे, आपको पता ही है दोस्तों, उसको पाकिस्तान उतना मानता नहीं है। तो यहां पर पाकिस्तान का बेसिकली ये कहना था कि हमारे पास एविडेंस नहीं है, जिसकी वजह से उसको बेल दिया जाता है। इनफैक्ट मैं तो आपको यह भी बता दूं कि पिछले साल की बात है, पाकिस्तान की सरकार ने यहां पर जो लखवी का नाम है, जो टेररिस्ट का जो लिस्ट है पाकिस्तान के अंदर, उसमें से लखवी का नाम हटा दिया था। इसके अलावा और भी कई सारे जो टेररिस्ट थे उनके नाम हटा दिए, लेकिन यहां पर वापस से भारत के द्वारा और एफएटीएफ की प्रोसीडिंग्स चल रही थी, इसको देखते हुए वापस से उसके नाम को टेररिस्ट के लिस्ट में डाल दिया जाता है। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि यहां पर वापस से उसको क्यों अरेस्ट किया गया है, क्योंकि 2015 से तो वो बेल पर था, अचानक से यहां पर उसको अरेस्ट करने का मकसद क्या है? तो इसका एक ही मकसद है दोस्तों, ध्यान रखना है, फरवरी के महीने में एफएटीएफ की मीटिंग होने वाली है, that is financial action task force. और आपको पता होगा कि पाकिस्तान जो है एफएटीएफ की जो लिस्ट में ग्रे लिस्ट के अंदर आता है और उसको डर है कि कहीं वो ब्लैक लिस्ट में शामिल ना हो जाए, क्योंकि एक बार ब्लैक लिस्ट में हो गया तो यहां पर ऑलरेडी जो पाकिस्तान की इकोनॉमी की हालत खराब है, उसको लोन नहीं यहां पर और भी कहीं से मिल पाएगा, जो फंडिंग आनी चाहिए, एफडीआई आना चाहिए, ये सारी चीजें एक तरह से पूरी तौर पर बंद हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान अपने आप को दिखाना चाहता है, सीरियसनेस दिखाना चाहता है कि देखिए हम यहां पर अरेस्ट कर रहे हैं और यहां पर आप हमें ब्लैक लिस्ट में मत डालिए। क्योंकि आपको याद होगा 2019 में भी, जुलाई 2019 में भी जस्ट जो प्लेनरी सेशन हुआ था एफएटीएफ का, उसके जस्ट पहले हाफिज सईद को भी अरेस्ट कर लिया गया था। तो यहां पर जैसे ही कोई सेशन आने वाला होता है उसके जस्ट एक दो महीने पहले आप देखोगे ये रूटीन बन गया है पाकिस्तान का कि किसी ना किसी टेररिस्ट को गिरफ्तार कर लो और दिखाने की कोशिश करो कि हम यहां पर कड़ा एक्शन ले रहे हैं। इनफैक्ट जो पिछला वाला सेशन हुआ था एफएटीएफ का अक्टूबर 2020 में, उसमें यह बताया गया कि ये जो एफएटीएफ आपको पता ही होगा कि 39 मेंबर की बॉडी है, यहां पर पाकिस्तान को तीन महीने की और मोहलत दी गई थी, तीन महीना और दिया गया था और कहा गया था कि 27 पॉइंट्स पर आपको यहां पर काम करना है। तो बेसिकली 27 पॉइंट्स में से 21 पॉइंट्स को क्लियर कर दिया गया था, मतलब पाकिस्तान ने उसको फुलफिल कर दिया, लेकिन 6 पॉइंट्स ऐसे थे जिसको फुलफिल अभी भी नहीं किया गया था। तो इस 6 पॉइंट को लेकर तीन महीने की मोहलत और दी गई। इसमें से जैसे कि आप देख सकते हो preventing the raising and moving of fund हो गया, identifying and freezing of asset है, प्रोहिबिटिंग एक्सेस टू फंड हो गया, फाइनेंशियल सर्विसेज हो गए, इस तरह की चीजें पर अभी भी काम करना था। तो कहीं ना कहीं इसी को लेकर जो ज़ाकिर उर रहमान लखवी है उसको टेररिज्म फाइनेंसिंग के तौर पर रीजन देकर उसको अभी अरेस्ट किया गया है। लेकिन यहां पर जो ऑफिशियल्स हैं भारत के अंदर उनका यह कहना है कि Pakistan basically one by one इस तरह के अप्रोच अपनाता है। अगर लखवी को पिछले साल ही अगर अरेस्ट कर लेते तो आज के डेट में वो कन्विक्ट भी हो गया होता। जैसे कि हाफिज सईद को पिछले साल अरेस्ट किया गया था और रिसेंटली मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था कि हाफिज सईद को कन्विक्ट कर दिया गया है वहां की कोर्ट के द्वारा, तो वैसे ही जाकिर उर रहमान भी हो जाता, लेकिन जैसे ही एफएटीएफ की मीटिंग आने वाली होती है तब जाकर उनको अरेस्ट किया जाता है, तो उसका कोई बहुत ज्यादा सीरियसनेस नहीं दिखता है। इनफैक्ट दोस्तों यहां पर अगर हम यूएन बैंड टेररिस्ट की बात करें, आपको पता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा यहां पर बैन लगा दिया जाता है, यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट का दर्जा दे दिया जाता है। तो आप देखोगे तो पूरे विश्व भर में यहां पर करीब जो 146 पाकिस्तानी सिटीजन्स ऐसे हैं जिनको यूएन बैंड टेररिस्ट का दर्जा दिया गया है, जिसमें कि आप देखोगे तो भारत तीन, तीन टेररिस्ट के ऊपर काफी ज्यादा एक्शन चाहता है, जैसे कि हाफिज सईद हो गया, जाकिर रहमान लखवी हो गया और मसूद अजहर। तो वैसे तो बहुत सारे टेररिस्ट हैं, लेकिन इन तीन टेररिस्ट पर मेन हमारा फोकस रहता है क्योंकि ये कई सारी चीजों पर भारत के अंदर जो गतिविधि हुई है उसके अंदर ये शामिल रहे हैं। लेकिन यहां पर अब देखना होगा कि एफएटीएफ का रोल कैसा होता है, क्या वो चीजों को कर पाते हैं कि नहीं, क्योंकि फरवरी 21 से लेकर 26 ये पर्टिकुलर डेट याद रखिएगा 2021 में ही पेरिस के अंदर ये एफएटीएफ की मीटिंग होने वाली है। अब हो सकता है कि इस बार ये मीटिंग वर्चुअल हो, लेकिन क्या यहां पर जो पाकिस्तान है उसको ब्लैक लिस्ट में डाला जाता है कि ग्रे लिस्ट में ही रखा जाता है या फिर उससे हटा दिया जाता है, यह आगे आने वाला समय बताएगा। बट I hope कि इस पूरे वीडियो में आपको जो रिसेंट का अरेस्ट किया गया है लखवी का, उसके बारे में सब कुछ जानने को मिल गया होगा। तो चलिए जाने से पहले मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यूएन के द्वारा डेजिग्नेटेड टेररिस्ट का दर्जा दिया जाता है, तो क्या आप बता सकते हो कि कौन से देश के सिटीजन्स को सबसे ज्यादा दर्जा दिया गया है यूएन टेररिस्ट का। इवन मैं आपको बताऊं, दो तीन महीने पहले Pakistan ने कोशिश की थी कि भारत के कुछ दो तीन सिटीजन्स को भी यहां पर यूएन टेररिस्ट का दर्जा दिया जाए, लेकिन यह खारिज कर दिया गया था। लेकिन यहां पर मेरा क्वेश्चन है कि विश्व में कौन सा ऐसा देश है जहां पर सबसे ज्यादा उनके सिटीजन्स जो हैं यूएन टेररिस्ट के लिस्ट में आते हैं? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.